कुछ दिन पहले एप्पल का इस साल का सबसे लास्ट लॉन्च इवेंट था और यहाँ पे इन्होंने तीन नए प्रोडक्ट्स को लॉन्च करा है, एक MacBook Air, MacBook Pro और एक Mac mini. एक छोटे से कम्पैक्ट साइज का सीपीयू आप बोल सकते हो, जिससे कि आप किसी भी मॉनिटर वगैरह में कनेक्ट करके मैक ओएस का यूज कर सकते हो। तो इन सब में खास बात क्या है कि इसमें पहली बार यहाँ पे मैकबुक के अंदर एप्पल ने अपना खुद का Processor यूज करा है और इससे पहले जितने भी मैकबुक और आईमैक वगैरह आते थे वहाँ पे इंटेल का Processor यूज होता था, लेकिन इस बार पहली बार यहाँ पे एप्पल ने अपना खुद का Processor यहाँ पे यूज करा है और इस Processor की वजह से यहाँ पे मैकबुक के अंदर परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुई है। तो उसके बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक डाउनग्रेड भी हुआ है, जो MacBook Pro है उसके अंदर पहले के जो इंटेल वाले वेरिएंट थे वहाँ पे आपको चार पोर्ट का ऑप्शन मिलता था, लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ दो ही पोर्ट का ऑप्शन मिलता है, क्योंकि एप्पल को लगता है कि यहाँ पे आपको चार पोर्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे आईफोन के अंदर हेडफोन जैक की ज़रूरत नहीं है, बॉक्स के अंदर चार्जर की ज़रूरत नहीं है, ठीक वैसे ही एप्पल मैकबुक के अंदर आपको चार पोर्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप इनको कंपेयर करोगे इनके पहले वाले डिवाइसेस के साथ तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सेम भी हैं, जैसे इसका डिज़ाइन सेम है, इसमें डिस्प्ले साइज सेम है, इसका वेट भी सेम है, यहाँ तक कि इसका प्राइस भी सेम है। और ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग है क्योंकि एप्पल के जितने भी प्रोडक्ट्स आते हैं, जो भी डिवाइसेस वगैरह आते हैं, उसमें थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट आपको देखने के लिए मिलता है, लेकिन जो प्राइस गैप होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे सेम ही प्राइस में लॉन्च हुआ है, तो ये थोड़ा सरप्राइजिंग है। लेकिन इसमें फ़ायदा सभी का है। एप्पल ने अपना खुद का Processor बना लिया तो सॉफ्टवेयर के साथ ये और अच्छे से काम कर पाएगा, आगे और भी इम्प्रूवमेंट कर पाएगा। यूजर्स के लिए काफ़ी बढ़िया है क्योंकि सेम प्राइस में काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट मिलती है परफॉर्मेंस वाइज। और लेकिन यहाँ पे नुकसान सिर्फ एक ही का है और वो है इंटेल। Processor की बात करें तो इनका जो नया Processor है M1, इसे ARM ने डिज़ाइन करा है और एप्पल ने इसे खुद से मैन्युफैक्चर करा है। और ARM का नाम आपने सुना भी होगा क्योंकि ये मेनली स्मार्टफोन्स के लिए जो Processor आते हैं उनको डिज़ाइन करता है। जो स्नैपड्रैगन का Processor आता है उसे ARM design करता है, सैमसंग एक्सिनोस का जो Processor आता है उसे भी ARM ही डिज़ाइन करता है, और आईफोन के लिए जो Processor आते हैं बायोनिक, उसे भी ARM ही डिज़ाइन करता है। और इंटेल का Processor और ARM के Processor में जो मेन डिफरेंस है वो ये कि इंटेल परफॉर्मेंस के लिए मेनली डिपेंड करता है इसके हार्डवेयर के ऊपर। जैसे कि इसका जो लेटेस्ट Processor है वो भी 14 नैनोमीटर पे बेस है और इसमें अलग से जीपीयू लगता है, अलग से रैम लगता है और अच्छे खासे बड़े साइज का लगता है। तो ये ज़्यादातर डिपेंड करता है इसके हार्डवेयर के ऊपर परफॉर्मेंस के लिए। लेकिन ARM के Processor में क्या है कि ये मेनली डिपेंड करता है सॉफ्टवेयर के ऊपर, मतलब सॉफ्टवेयर जितना अच्छा होगा, जितना अच्छे से ऑप्टिमाइज होगा और जितना पावरफुल होगा, ये उतना अच्छे से परफॉर्म कर सकता है। और ये चीज़ एप्पल ने अपने लॉन्च इवेंट में भी बोला था कि इंटेल के Processor के साथ कुछ लिमिटेशंस हैं जिसके वजह से कि मैक ओएस का जो फुल पोटेंशियल है वो यूज नहीं हो पाता, मतलब ये जिस तरह से परफॉर्म कर सकता है उस तरह से ये परफॉर्म नहीं कर पाता।
तो उसके वजह से आने वाले टाइम में जितने भी मैकबुक आएंगे, जो भी आईमैक वगैरह आएंगे एप्पल के, वो सारे M1 processor के साथ आएंगे। M1 के साथ और एक खास बात यह है कि एक तो ये 5 नैनोमीटर Processor है, तो उसके वजह से ये काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट है। और जैसे स्मार्टफोन के Processor में होता है, एक ही Processor के अंदर CPU होता है, GPU होता है, रैम होता है, सब कुछ इंटीग्रेटेड होता है, ठीक उसी तरह से इसमें भी है। इसमें ऑक्टा कोर CPU use हुआ है, चार बड़े परफॉर्मेंस कोर और चार छोटे एफिशिएंसी कोर, जैसे कि स्मार्टफोन के अंदर भी होता है। और साथ ही में इसमें ऑक्टा कोर GPU भी यूज हुआ है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से यहाँ पे परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट तो मिलती ही है, साथ ही में इसमें बैटरी लाइफ में भी बहुत बड़ी इंप्रूवमेंट हुई है। MacBook Air में आपको 15 घंटे का वायरलेस वेब ब्राउजिंग मिलता है, जो कि पहले 10 घंटे का था, और इसमें 18 घंटे की वीडियो प्लेबैक मिलता है, जो कि पहले 12 घंटे का था। MacBook Pro की बात करें तो इसमें आपको 17 घंटा का वायरलेस वेब ब्राउजिंग मिलता है और साथ ही में 20 घंटे का वीडियो प्लेबैक मिलता है, जो कि पहले 10 घंटे का था। तो इम्प्रूवमेंट काफ़ी बड़ी है, लेकिन इसके पीछे का जो रीज़न है वो काफ़ी सिंपल है। पहला रीज़न तो ये कि ये एक 5 नैनोमीटर Processor है और सब कुछ इसी के अंदर इंटीग्रेटेड भी है, तो उसके वजह से इसमें बैटरी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो जाती है। और दूसरा ये कि आईफोन में भी आपने देखा होगा कि आईफोन जो लेटेस्ट अभी आया है आईफोन 12 मिनी, उसमें आपको 2200 सौ एम एच की बैटरी मिलती है और जो इसका मैक्स वेरिएंट है प्रो मैक्स, उसमें आपको 3700 एम एच की बैटरी मिलती है। तो वहाँ पे बैटरी काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी वहाँ पे जो आपको बैटरी लाइफ मिलती है वो काफ़ी बेटर मिलती है। और ऐसा इसलिए क्योंकि आईफोन का जो Processor है वो एप्पल खुद से बनाता है और उसके अंदर जो OS है वो भी एप्पल का खुद ही का है। तो यहाँ पे जो दोनों में इंटीग्रेशन है, दोनों में जो ऑप्टिमाइजेशन है वो एप्पल काफ़ी अच्छे से कर पाता है, तो उसके वजह से यहाँ पे बैटरी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो जाती है। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी है, M1 processor भी एप्पल का है और मैक ओएस भी एप्पल का है, तो यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी अच्छे से हुई है और बैटरी लाइफ इंप्रूव्ड है। परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे भी बहुत बड़ी इंप्रूवमेंट हुई है। अगर हम इसे कंपेयर करते हैं इसके पिछले वाले मैकबुक के साथ, तो यहाँ पे MacBook Air के अंदर आपको 5x faster GPU performance मिलता है, 3.5x faster CPU performance मिलता है और 2x faster आपको SSD performance मिलता है। और MacBook Pro के अंदर आपको 5x faster GPU performance मिलता है और 2.8x faster आपको CPU performance मिलता है। और इतनी बड़ी इंप्रूवमेंट का रीज़न भी वही सेम है जो मैंने आपको बैटरी के लिए बताया। यहाँ पे भी सेम हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो काफ़ी अच्छे से हुआ है। आईफोन्स के अंदर भी आप अगर देखोगे तो यहाँ पे आपको फोर जी बी रैम के साथ फ़ोन्स मिलते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा छः जी बी रैम के साथ फ़ोन्स मिलते हैं। लेकिन उसको अगर आप एंड्रॉयड के किसी भी टेन जी बी रैम या फिर ट्वेल्व जी बी रैम वाले स्मार्टफोन के साथ कंपेयर करोगे तो उसके साथ भी आईफोन्स काफ़ी अच्छे से टक्कर दे सकते हैं। और सेम चीज़ यहाँ पे मैकबुक के साथ भी अप्लाई होता है, यहाँ पे भी ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी अच्छे से की गई है। और भी बहुत सारी चीज़ें इंप्रूव किए हैं, जैसे कि iOS के जितने भी एप्लीकेशंस आते हैं, जो भी एप्लीकेशन आप आईफोन में या फिर आईपैड वगैरह में यूज करते हो, वो सारे एप्लीकेशंस अभी आप इस नए मैकबुक के अंदर कर सकते हो।
तो इससे होगा क्या कि एप्पल का जो इकोसिस्टम है वो आपको मालूम ही होगा ये कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। इसके जितने भी डिवाइसेस आते हैं, जो भी प्रोडक्ट्स वगैरह आते हैं, वो कहीं ना कहीं से एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। तो चाहे आप आईफोन लो या फिर आईमैक लो या फिर कोई भी जो छोटा वाला स्पीकर होता है एप्पल का, चाहे कोई भी प्रोडक्ट लेते हो, तो उसका अगर आपको फुल फीचर यूज करना है, पूरी तरह से अच्छे से उसे यूज करना है, तो वो सिर्फ आप किसी दूसरे एप्पल के प्रोडक्ट के साथ ही कर सकते हो। और इस नई चीज़ की वजह से यहाँ पे इनका जो इकोसिस्टम है ये और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। और भी छोटी-छोटी इंप्रूवमेंट है, इसमें 16 कोर न्यूरल इंजन का यूज किया गया है जो कि एआई के परफॉर्मेंस को और मशीन लर्निंग को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर देगा। और मैकबुक का स्क्रीन अनलॉक भी काफ़ी फास्ट हो चुका है, जैसे स्मार्टफोन के अंदर होता है, आपने ओपन करा और ये अनलॉक हो जाएगा। लेकिन ये जो बातें चल रही हैं कि यहाँ पे ये 2x ज़्यादा फास्ट हो गया है, यहाँ पे ये 5x ज़्यादा फास्ट हो गया है, ये सारी चीज़ें अभी थ्योरेटिकल हैं क्योंकि अभी तक इस नए मैकबुक को किसी ने यूज करा नहीं है। तो रियल लाइफ में ये कैसा परफॉर्म करेगा वो प्रैक्टिकली अभी बताना काफ़ी मुश्किल है। तो लोग जब इसे यूज करेंगे, इसका रिव्यू वगैरह करेंगे, तभी एक्चुअल में पता लगेगा कि ये रियल लाइफ में किस तरह से परफॉर्म करता है। और इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को ऐसे और कंटेंट के लिए। और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.